तो हेलो दोस्तों, welcome back to new video. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, हिमाचल प्रदेश ग्राम सेवक भर्ती जो है वो काफ़ी दिनों से लटकी हुई थी। सबसे पहले बीजेपी के टाइम में 1205 पदों को भरने की यहाँ पर बात हुई थी। हर डिवीज़न में जो है भर्ती निकालने की बात की गई थी। फिर कुछ डिवीज़न्स ऐसे थे जिन्होंने अपनी नोटिफिकेशन जो है वो अपलोड कर दी थी और फिर आपकी आचार संहिता लग गई, जिस कारण जो है वो ग्राम सेवक की भर्ती रुक गई। अब एक बार फिर से रिमाइंडर मैं आपको देता हूँ कि ग्राम सेवक की भर्ती फिर से जो है शुरू हो रही है और डिवीज़न्स जो है वो धीरे धीरे अपनी नोटिफिकेशंस आउट कर रहे हैं। तो जिस जिस डिवीज़न की इंफॉर्मेशन आती रही है उसकी हम इंफॉर्मेशन आपको देते जाएंगे और अभी तक देते भी आए हैं जिन जिन की डिवीज़न की भर्ती निकली हुई थी। तो आज फिर हम आपके लिए एक और डिवीज़न की जो है वो नोटिफिकेशन लेकर आए हुए हैं। अगर वो डिवीज़न आपका नहीं है तभी भी आप इसकी इंफॉर्मेशन सुन सकते हो, ताकि आने वाले समय पर जब नोटिफिकेशन आएगी तो आपको भी इसका पता चल सके। तो चलिए फिर आज वाली जो अपडेट है उसकी तरफ नज़र डाल लेते हैं। और हमेशा की तरह एक ही बात कहेंगे कि नए हो चैनल पर सब्सक्राइब वगैरह जरूर कीजिए, बेल आइकन को ऑल पर सेट कीजिए, क्योंकि हम आपको जो है वो पूरी इन्फॉर्मेशन देने के प्रयास करते हैं, चाहे बहुत छोटी बड़ी इन्फॉर्मेशन हो, किसी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब हो। हमारे चैनल के माध्यम से आपको रियल इन्फॉर्मेशन दी जाती है, जो सच हो सिर्फ वही जो है वो दिखाया जाता है आपको, कोई फेक कोई बेकार की वीडियो यहाँ पर नहीं बताई जाती है आपको। तो चलिए आज वाला जो अपडेट आया हुआ है उसकी तरफ नज़र डाल लेते हैं जल्दी से। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इंफॉर्मेशन आप सभी के सामने है। अगर आपका डिवीज़न जो नहीं है तो ध्यान से जरूर सुन लेना, क्योंकि जब डिवीज़न आपकी की रिक्रूटमेंट आउट होगी तब आपको पता चलेगा कि किस प्रकार की सिलेक्शन प्रोसेस है। अगर आपने जो चीज़ें की हुई हैं तभी आपकी यहाँ पर सिलेक्शन हो सकती है। और एक बात ध्यान रखना कि यह जो है वो सरकारी नौकरी ही है, कोई प्राइवेट नौकरी नहीं है, सरकारी नौकरी है, ग्राम सेवक की भर्ती है, पंचायतों में आपको काम करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कार्यालय खंड विकास अधिकारी विकास खंड रोहडू में आज की रिक्रूटमेंट आउट की गई है। तो उन्होंने लिखा हुआ है कि यहाँ पर अधिसूचना जो है जारी की हुई है आप सभी को। तो जो भी कैंडिडेट्स हैं वो बाईस नौ दो हज़ार बाईस की अनुपालना में वर्तमान में विकास खंड रोहडू में ग्राम पंचायत के चार पद यहाँ पर भरे जा रहे हैं। ठीक है, फोर पद यहाँ पर भरे जा रहे हैं, सिर्फ चार वैकेंसीज यहाँ पर आई हुई हैं। सभी डिवीज़न में जो है वो धीरे धीरे करके बारह सौ सात पद यहाँ पर भरे जाएंगे, बारह सौ पाँच सात पद यहाँ पर जो है वो भरे जाएंगे, हर एक डिवीज़न के में भरे जाएंगे। सबसे पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख लो और सिलेक्शन प्रोसेस भी साथ साथ में देख लो। तो यहाँ पर ध्यान रखना कि जो भी प्लस टू कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं सिर्फ, ठीक है, प्लस टू कैंडिडेट्स जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। और उनकी जो परसेंटेज होगी उसको टू से डिवाइड किया जाएगा, जो उनकी प्लस टू में परसेंटेज आई होगी टू से डिवाइड किया जाएगा, उसके आधार पर आपको यहाँ पर पचास नंबर जो है दिए जाएंगे। पचास जो है मैक्सिमम है। अब जिस हिसाब से आपकी परसेंटेज होगी उस हिसाब से आपको यहाँ पर नंबर मिलेंगे। और दूसरे नंबर पर आपको पाँच नंबर कैसे मिलेंगे कि जब आप प्लस टू कर रहे थे उस टाइम आपने, जब आप ट्वेल्थ कर रहे थे उस टाइम अगर आपने कॉमर्स लिया हुआ था सब्जेक्ट, या फिर इकोनॉमिक्स लिया हुआ था, या फिर मैथ, इन तीनों में से कोई भी अगर सब्जेक्ट आपने लिया हुआ था तो आपको यहाँ पर पाँच नंबर दिए जाएंगे उसके।
जो आपकी परसेंटेज होगी उसके हिसाब से आपको यहाँ पर पाँच नंबर डिवाइड किए जाएंगे और आपको यहाँ पर पाँच नंबर उसके दिए जाएंगे। मैक्सिमम है ये पाँच नंबर, जिस हिसाब से परसेंटेज आई होगी उसी हिसाब से आपको यहाँ पर नंबर मिलेंगे। फिर यहाँ पर आपके अगले नंबर आते हैं कि अगर आपने डिग्री की हुई है, अगर आपने डिग्री की हुई है उसके भी नंबर यहाँ पर डिवाइड किए जाएंगे बाई ट्वेंटी से, और जो डिग्री के नंबर होंगे उसको ट्वेंटी से डिवाइड करके जो मार्क्स होंगे वो मैक्सिमम फाइव मार्क्स आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो जिन्होंने डिग्री वगैरह की हुई है और इकोनॉमिक्स मैथ लिया हुआ था उनको यहाँ पर जो है वो अधिकतम मार्क्स मिलेंगे। फिर हैविंग बेसिक कोर्स अगर कंप्यूटर का किया हुआ है, सिर्फ एक साल का ही किया हुआ है, बारह नंबर आपको यहाँ पर मिलेंगे, एक साल का ही अगर किसी ने लिया हुआ है। और ये देख लो यहाँ पर कंपलसरी है, जो करना निश्चित ही है, अगर जिसने नहीं किया हुआ वो फॉर्म प्लीज़ मत भराइए, क्योंकि यहाँ पर कंप्यूटर का कोर्स करना जो है अनिवार्य किया गया है, बारह नंबर वहाँ पर मिलेंगे। फिर कैटेगरी बी आती है एक्सपीरियंस की, कि एक्सपीरियंस किस प्रकार का चाहिए। तो दो नंबर यहाँ पर अवार्ड किए जाएंगे, two marks will shall be awarded every one year experience, एक साल के लिए दो नंबर दिए जाएंगे और पाँच साल के लिए दस नंबर यहाँ पर दिए जाएंगे। मल्टीप्लाई किया गया है टू से, एक साल के दो नंबर और पाँच साल के दस नंबर यहाँ पर मैक्सिमम जो है मिलेंगे। तो यहाँ पर आपके किस तरह की ड्यूटी की हुई है कि किसी भी Panchayati Raj institute, RDD, watershed project जो लगे हुए थे गवर्नमेंट के अंडरटेकिंग में, उनमें अगर आपने काम किया हुआ है वहाँ पर आपको दस नंबर यहाँ पर मिलेंगे। फिर आप को पाँच नंबर किस तरह मिलेंगे कि आप उसी ब्लॉक के रेजिडेंट होंगे, अगर जैसे रोहडू की निकली हुई है तो अगर रोहडू के ही स्थायी निवासी हो तो पाँच नंबर वहाँ पर मिलेंगे आपको। फिर कोई S C S T O B C से बिलोंग करता है पाँच नंबर वहाँ पर मिलेंगे। फिर कोई बी पी एल फैमिली से बिलोंग करता है पाँच नंबर वहाँ पर मिलेंगे। और कोई हैंडीकैप्ड है अगर लेस देन फोर्टी नहीं होना चाहिए, चालीस प्रतिशत से ऊपर ही होना चाहिए, तीन नंबर वहाँ पर मिलेंगे आप सभी को। तो इस तरह की जो है सिलेक्शन प्रोसेस हो रहा है, हर किसी डिवीज़न के लिए यही selection process same selection process जो है वो अमल में लाया जा रहा है। फिर रोहडू वाले यहाँ पर ध्यान से सुन लीजिए कि जो भी इच्छुक उम्मीदवार हैं वो अपना साधारण कागज़ पर एक वाइट शीट जैसे होती है, इस तरह की वाइट शीट जो आपको दिख रही है, ऐसी वाइट शीट आपने ले लेनी है और वहाँ पर एक एप्लीकेशन वांछित प्रमाण पत्र के हिसाब से लिखना है और जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे उसके साथ जो है वो आपने अटैच कर देने हैं। और आपके सभी के फॉर्म नौ फरवरी 2023 तक विकास खंड विकास अधिकारी रोहडू जिला शिमला कार्यालय में शाम पाँच बजे से पहले जो है पहुंच जाने चाहिए। ठीक है, आपने सिंपल जो है वो एक एप्लीकेशन लिखनी है कि हम जैसे आ, आ, मतलब इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ग्राम सेवक भर्ती के लिए अप्लाई कर रहे हैं और हमने जो है वो मतलब जो नौकरी वगैरह करनी है वो आप लिख देना अपने हिसाब से और अपने सभी डॉक्यूमेंट्स साथ में ज़रूर अटैच कर देना, जिससे आपको यहाँ पर मार्क्स मिलेंगे। जैसे ट्वेल्थ की मार्क लिस्ट, वगैरह वगैरह जो भी होते हैं वो सभी जो है अटैच करके भेज देने हैं। फिर नोट यहाँ पर अभ्यर्थी द्वारा प्रस्तुत अनुभव प्रमाण पत्र के साथ मासिक वेतन प्रमाण पत्र पर अनुभव प्रमाण पत्र सत्यापित करें करके बैंक जारी किया गया बर्तन वेतन दर्शाया गया हो। मतलब आपको यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट जो होती है आपकी इनकम सर्टिफिकेट जो होता है, मासिक वेतन प्रमाण पत्र, वो भी आपको साथ में ज़रूर भेजना है। तो यह इन्फॉर्मेशन जो है वो इन्होंने दी हुई है और अनुभव प्रमाण पत्र जो एक्सपीरियंस होगा वो भी अपने साथ में भेजना है और इनकम सर्टिफिकेट जो है वो भी अपने साथ में ज़रूर भेजना है। तो यह खंड विकास अधिकारी विकास खंड रोहडू की तरफ से इंफॉर्मेशन जो है वो आउट की गई है। फरवरी तक आप इन फॉर्म्स को अप्लाई कर सकते हो।